नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में अंतिम बार प्रोन्नति से भरे जाएंगे पंचायत सचिव पद। Jharkhand में एक बार फिर प्रोन्नति के आधार पर पंचायत सचिवों के पद भरे जा सकते हैं। ये वो पद होंगे जो दो परीक्षाओं से चयनित अभ्यर्थियों के अलावा रिक्त होंगे। पूर्व में ऐसी व्यवस्था थी, लेकिन 2017 के बाद से नए दलपतियों की नियुक्ति की बंद हो गई, जिससे दलपतियों को पंचायत सचिव के पद पर प्रोन्नति का मार्ग अवरुद्ध हो गया। अब एक बार फिर इसकी संभावना बनती दिख रही है और विभागीय सचिव राहुल शर्मा ने इससे संबंधित प्रस्ताव को अपने स्तर से आगे बढ़ा दिया है। कार्मिक विभाग अब इस मामले में अपना सुझाव देगा, जिसके बाद बात आगे बढ़ेगी। बता दें, वर्तमान में पंचायत सचिवों के कुल सोलह सौ सतासी पदों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा प्रक्रियाधीन है और इसके बावजूद नौ सौ तिहत्तर पद रिक्त हो गए हैं। Jharkhand में बदलेगा मौसम, गर्मी से मिलेगी राहत। Jharkhand में 17 अप्रैल से मौसम का बदला बदला मिजाज दिखेगा। राज्य के उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी हिस्से में कहीं कहीं बादल के साथ में गर्जन होगा और हल्की बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र के मुताबिक 22 अप्रैल तक मौसम में बदलाव दिखेगा। 17 अप्रैल को उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी इलाके में वज्रपात की भी आशंका व्यक्त की गई है। इसे लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। Jharkhand में साठ हजार सीट पर नियुक्त होंगे सहायक आचार्य। Jharkhand में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में अब तीन कैडर के शिक्षक होंगे। प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में अब तक पारा शिक्षक और सहायक शिक्षक कार्यरत थे। शिक्षा विभाग द्वारा अब नया पद सृजित किया गया है। शिक्षकों का नया पद सहायक आचार्य के नाम से जाना जाएगा। बता दें, राज्य में सहायक आचार्य के साठ हजार पद सृजित किए जाएंगे। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। सहायक आचार्य के पद पर नियुक्ति के लिए नियमावली भी तैयार कर ली गई है। सीएम Hemant सोरेन व भाई बसंत सोरेन पर पत्थर खदान मामला जांच शुरू। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन पर अपने नाम से पत्थर खदान का लीज लेने के मामले में मंत्रालय ने संज्ञान ले लिया है। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास द्वारा हाल में लगाए गए आरोप के बाद गृह मंत्रालय एक्शन में है। इस मामले में केंद्र सरकार ने मुख्य सचिव से पूरी रिपोर्ट तलब की है। सूत्रों के अनुसार राज्यपाल रमेश बैस ने मुख्य सचिव को राजभवन बुलाकर भाजपा नेता द्वारा मुख्यमंत्री पर लगाए गए आरोप और केंद्र सरकार की ओर से मांगी गई रिपोर्ट के संबंध में पूछताछ की है। मंत्री आलमगीर आलम के खिलाफ ईडी जांच शुरू। Jharkhand के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम पर प्रवर्तन निदेशालय का शिकंजा कसने लगा है। साहिबगंज के बरहरवा में 2020 में हुए टेंडर विवाद को लेकर दर्ज एक केस में ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग की पहलुओं पर आलम के खिलाफ जांच शुरू कर दी है। इस मामले में बरहेट के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा समेत कई अन्य आरोपी हैं। इस मामले में ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के तहत केस दर्ज किया है।
दिल्ली में हनुमान जन्मोत्सव पर निकली शोभा यात्रा पर पथराव। दिल्ली में शनिवार को हनुमान जन्मोत्सव के मौके पर निकाली जा रही शोभा यात्रा के दौरान पथराव हो गया। इस पथराव के बाद कुछ समय के लिए वहां पर अफरा तफरी मच गई। इस हादसे में सब इंस्पेक्टर मदालाल जख्मी हो गए हैं। वहीं एक अन्य पुलिसकर्मी भी घायल है। उग्र लोगों की भीड़ ने दो वाहनों को आग के हवाले भी कर दिया है। देवदूत पन्नालाल के घर में बना शौचालय। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आदेश के बाद देवघर जिले के त्रिकूट पहाड़ रोपवे हादसा में लोगों की जान बचाने वाले बलडीहा निवासी पन्नालाल के घर में शौचालय निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री को सूचित करते हुए देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने बताया कि मामले को संज्ञान में लेते हुए संबंधित अधिकारी को जांच करते हुए पन्नालाल को आवश्यक सभी योजनाओं से जोड़ने का निर्देश दिया गया। पंचायत चुनाव पहले चरण की वोटिंग के लिए नामांकन पत्रों की बिक्री शुरू। Jharkhand पंचायत चुनाव की सरगर्मी तेज हो गई है। पहले चरण की वोटिंग को लेकर शनिवार से नामांकन पत्र की बिक्री शुरू हो गई। नामांकन पत्र खरीदने को लेकर प्रत्याशी बड़ी संख्या में प्रखंड कार्यालय पहुंचे और नामांकन पत्र खरीदा। इस दौरान पंचायत चुनाव को लेकर कहीं अच्छी प्रशासनिक व्यवस्था दिखी तो पलामू के हैदरनगर में चिलचिलाती धूप में भी नामांकन पत्र के लिए खड़े रहने के कारण प्रत्याशियों के पसीने छूटे। इस दौरान अधिकारी बेपरवाह दिखे। dumka में साहित्य उत्सव। Jharkhand में राजकीय पुस्तकालय की ओर से dumka जिला प्रशासन द्वारा आयोजित साहित्य उत्सव का उद्घाटन दीप प्रज्वलित कर किया गया। कार्यक्रम के उद्घाटन के बाद प्रथम सत्र में मेरे जीवन में पुस्तकालय विषय पर परिचर्चा हुई। इस सत्र का संचालन चंद्रहास चौधरी ने किया। इस दौरान टीआरआई के निदेशक रणेंद्र ने कहा कि किसी व्यक्ति के ओहले का अंदाजा उसके घर के निजी पुस्तकालय से लगाया जा सकता है। पिता उन्हें इंजीनियर बनाना चाहते थे, लेकिन किताबों ने उन्हें बहुत कुछ बना दिया। किताबों ने उनके सारे सपने पूरे कर दिए। किताबों और पुस्तकालय का आकर्षण वह रोग है जिसे लग जाता है वह मुक्त नहीं हो सकता। संपूर्ण इतिहास डिग्री वाले ही शिक्षक नियुक्ति योग्य। सुप्रीम कोर्ट में हाई स्कूल और प्लस टू स्तरीय हाई स्कूलों में प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में इतिहास विषय को लेकर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान जस्टिस एम आर शाह व जस्टिस बी वी नागरत्ना की अदालत में Jharkhand हाई कोर्ट के फैसले में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया। अदालत ने कहा कि हाई कोर्ट का आदेश बिल्कुल सही है, अदालत में इसमें हस्तक्षेप नहीं करेगी। इसलिए हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ दाखिल एसएलपी की याचिकाओं को खारिज किया जाता है।
केंद्र सरकार की नई खेल नीति से प्रतिभाओं को उभरने के मिलेंगे अवसर। भारतीय जनता पार्टी के कार्यक्रम सामाजिक न्याय पखवाड़ा के तहत शनिवार को जनजातीय समाज के लिए पोखराहा खुर्द मेदिनीनगर मेडिकल कॉलेज के पीछे अवस्थित मैदान में एक दिवसीय फुटबॉल मैच का आयोजन किया गया। इसमें पोखराहा खुर्द मेडिकल की टीम ने टाइगर क्लब पोखराहा कला को दो जीरो गोल के अंतर से शिकस्त दी। इससे पहले पलामू सांसद विष्णु दयाल राम ने सभी खिलाड़ियों का परिचय प्राप्त करने के बाद गेंद को किक मारकर मैच आरंभ किया। राशन कार्डधारियों के आधार कार्ड नंबर का होगा सत्यापन। Jharkhand में पीडीएस सिस्टम को पारदर्शी बनाने के लिए सभी राशन कार्डधारियों के आधार का सत्यापन किया जाएगा। राज्य में बड़े पैमाने पर लोगों के राशन कार्ड को आधार से लिंक तो कर दिया गया है, लेकिन इसमें कुछ विसंगति भी पाई गई है। कई बार आधार नंबर सही नहीं पाया गया। हालाँकि इनका प्रतिशत बहुत ज़्यादा नहीं है। बावजूद इसके खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले के विभाग पूरे सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए सभी राशन कार्डधारियों के आधार के वेरिफिकेशन का निर्णय लिया है। पंचायत चुनाव में उम्मीदवारों के नाम के पहले अक्षर के अनुसार मिलेगा चुनाव चिन्ह। पंचायत चुनाव में विभिन्न पदों के उम्मीदवारों को उनके नाम के पहले अक्षर के अनुसार चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाएँगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने जहाँ सभी पदों के लिए चुनाव चिन्ह तय कर दिए हैं, वहीं उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह आवंटित करने को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। इसके तहत आयोग द्वारा तय चुनाव चिन्ह उम्मीदवारों के नाम के पहले अक्षर के वर्ण के अनुसार सीरियल नंबर से आवंटित किया जाएगा। मैट्रिक परीक्षा देकर घर लौटे छात्र की लू लगने से मौत। भीषण गर्मी और लू के कारण लोगों का जीना दुर्लभ हो गया है। आसमान से इस समय आग बरस रही है। लोग अपने घरों में दुबके हुए हैं। बेहद जरूरी काम होने पर ही लोग घर से बाहर निकल रहे हैं। बता दें, शनिवार को भीषण गर्मी और लू की चपेट में आने से हजारीबाग जिले के चौपारण प्रखंड में मैट्रिक के एक छात्र की मौत हो गई। वहीं एक छात्र गंभीर रूप से बीमार हो गया, उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है। गर्मा फसल के बचाव के लिए करें जल प्रबंधन। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की ग्रामीण कृषि सेवा के मुताबिक अगले पाँच दिनों तक आकाश में हल्के बादल रहेंगे तथा दिन का तापमान सामान्य से अधिक रहने की संभावना है। ऐसे में फसल की जल आवश्यकता बढ़ जाती है। खेतों में गर्मा फसल तथा लत्तीदार सब्जियों पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होती है। कृषि वैज्ञानिकों का कहना है कि दिन के तापमान में बढ़ोतरी के साथ हवा की तेज गति की वजह से पौधों को जल की अधिक आवश्यकता होती है। इस गर्मी से फसल लगे खेतों में नमी की मात्रा कम होने से दाने का आकार कम होने की आशंका होती है।
चौंतीसवां राष्ट्रीय खेल घोटाला की जांच धीमी। प्रवर्तन निदेशालय ईडी को केस दर्ज करने के चार साल के बाद भी चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाले से संबंधित मूल दस्तावेज नहीं मिल पाए। उक्त दस्तावेज Jharkhand पुलिस की भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के पास है। मूल दस्तावेज नहीं मिलने से ईडी जांच की रफ्तार धीमी पड़ गई है। अब ईडी हाई कोर्ट जाने की तैयारी में है ताकि Jharkhand पुलिस को इस संबंध में न्यायालय का आदेश जारी हो सके। अभी कुछ दिन पहले ही हाई कोर्ट ने राष्ट्रीय खेल घोटाले की सीबीआई से जांच कराने संबंधित आदेश जारी किया है। शारीरिक शिक्षक का पद सृजित को लेकर याचिका दाखिल। Jharkhand प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षक संघ द्वारा Jharkhand हाईकोर्ट में रिट याचिका दायर किया गया है। याचिका में राज्य के विद्यालय में शारीरिक शिक्षकों का पद सृजित करने की मांग की गई है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रभात कुमार एवं महासचिव रमेश कुमार महतो द्वारा कई बार Jharkhand सरकार को एवं स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए मांग पत्र सौंपा गया। इसके बावजूद अभी तक शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति नहीं किया गया है। राज्य सरकार कर रही चुनाव आचार संहिता का खुला उल्लंघन। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने शनिवार को कहा है कि राज्य सरकार चुनाव आचार संहिता का खुला उल्लंघन कर रही है। उन्होंने कहा कि पंचायत चुनाव की प्रक्रिया पूरे प्रदेश में शुरू हो चुकी है। आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू है। ऐसे में पंचायत चुनाव से प्रत्यक्ष जुड़े पदाधिकारियों का बड़े पैमाने पर पदस्थापना यह स्पष्ट करता है कि राज्य सरकार की मंशा साफ नहीं है। उन्नीस को प्रस्तावित खतियानी महाजुटान कार्यक्रम स्थगित। झारखंडी भाषा खतियानी संघर्ष समिति Ranchi के तत्वाधान में उन्नीस अप्रैल को ईईएफ मैदान टाटीसिलवे में खतियानी महाजुटान का कार्यक्रम आयोजित किया गया था। निर्वाचन आयोग द्वारा पंचायत आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू हो जाने के कारण महाजुटान कार्यक्रम के लिए अनुमति नहीं मिलने के कारण कार्यक्रम अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया। शनिवार को सलाहकार समिति की बैठक में यह निर्णय लिया गया। फिल्म स्टडी एवं प्रोडक्शन प्रोग्राम में नामांकन। फिल्म निर्माण के क्षेत्र में करियर बनाने के इच्छुक युवाओं के लिए अब Ranchi विश्वविद्यालय में विकल्प उपलब्ध है। विश्वविद्यालय की स्कूल ऑफ मास कम्युनिकेशन के अंतर्गत फिल्म स्टडीज एंड प्रोडक्शन का दो वर्षीय स्नातकोत्तर एवं एक वर्षीय पीजी डिप्लोमा पाठ्यक्रम शुरू किया गया है। इच्छुक छात्राएं इसी सत्र से इन पाठ्यक्रमों में नामांकन ले सकते हैं। प्रिंस खान ने आतंकवादी के अंदाज में दी धमकी। कुख्यात प्रिंस खान ने एक बार फिर मोहलीडीह के कांग्रेस नेता सह पंचायत समिति सदस्य इसराफिल उर्फ लाला को धमकी दी है। शनिवार की सुबह वीडियो जारी कर प्रिंस खान ने आतंकवादी के अंदाज में इसराफिल के साथ धनबाद के कारोबारियों को भी धमकाया। नया बाजार के नन्हे की हत्या के बाद प्रिंस ने तीसरी बार वीडियो और ऑडियो मैसेज जारी कर व्यापारियों को भयभीत करने का प्रयास किया।
ओपन रेस वॉक प्रतियोगिता में हरियाणा के संदीप बने चैंपियन। Jharkhand एथलेटिक्स एसोसिएशन की मेजबान में नौवीं राष्ट्रीय ओपन रेस वॉक प्रतियोगिता का आगाज शनिवार को Ranchi के मोराबादी में हुआ। वॉक की शुरुआत कांके विधायक समरी लाल ने हरी झंडी दिखाकर की। सुबह साढ़े छः बजे वॉक शुरू हुई, जो नौ बजे खत्म हुई। Ranchi के डीसी आवास से लेकर मोराबादी के गांधी प्रतिमा तक खिलाड़ियों ने 20 राउंड की दौड़ लगाई। बता दें, प्रतियोगिता को लेकर खिलाड़ियों में काफ़ी उत्साह देखने को मिला। इस प्रतियोगिता में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के दिग्गज खिलाड़ियों ने भी शिरकत की। पहले दिन महिला और पुरुष वर्ग में 20 किलोमीटर की वॉक प्रतियोगिता हुई। दोनों वर्गों में हरियाणा के एथलीटों ने पहला स्थान प्राप्त किया। Jharkhand के सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए थ्री स्मार्ट क्लास शुरू। Jharkhand की राजधानी Ranchi में एक नया पहल की गई है। स्कूल की पुरानी परंपरा को तोड़ते हुए ग्रामीण इलाकों में स्थित सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लासेज बनाए गए हैं, जहां बच्चे थ्री डी क्लासेज के जरिए मॉडर्न शिक्षा से जुड़ रहे हैं। जिला प्रशासन की इस नई पहल से बच्चे भी आकर्षित हो रहे हैं और बेहतर तरीके से शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। स्कूलों की कक्षा की अगर बात की जाए तो तस्वीर आँखों के सामने उभरती है और उसमें कॉपी, किताब, पेन, पेंसिल, ब्लैक बोर्ड जैसे ही तस्वीर नजर आती है। जेईई मेंस परीक्षा national testing agency NTA JEE mains 2022 का आयोजन करने जा रही है। जेईई मेंस सत्र एक परीक्षा 20 से 29 जून तक देश भर के कई शहरों में आयोजित की जाएगी, जबकि जेईई मेंस सत्र दो परीक्षा 21 से 30 जुलाई तक आयोजित की जाएगी। सीबीएसई दसवीं बारहवीं टर्म टू परीक्षा होम सेंटर पर हो सकती है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं बारहवीं परीक्षा को लेकर अगले एक से दो दिनों में बड़ा ऐलान कर सकता है। देश भर में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के मामलों को देखते हुए बोर्ड दसवीं बारहवीं टर्म टू परीक्षा होम सेंटर पर लिए जाने की बड़ी और हितकारक घोषणा करेगा। धन्यवाद।